हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-03 Histography इतिहास लेखन का Unit-4 पढ़ने वाले हैं। इस यूनिट के अंदर हम बात करेंगे कि इस पर्टिकुलर यूनिट के अंदर में टोटल कितने लेसन्स हैं, इन लेसन्स के बेसिस पे किस तरह के टॉपिक्स बन सकते हैं, उन टॉपिक के बेसिस पे क्या क्वेश्चंस बन सकते हैं और जो भी क्वेश्चंस बनेंगे उनके पैटर्न क्या होंगे एग्जाम में पूछे जाने के, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। इस वीडियो का बेनिफिट ये होने वाला है आपको दोस्तों कि आपके पास टाइम कम है, म-, दिसंबर में एग्जाम है और नवंबर चल रहा है, 17 नवंबर हो गया आज, ठीक है, और मुश्किल से 10-15 दिन बचा हुआ है। और 10-15 दिन के अंदर में नॉर्मली हमारा माइंडसेट रहता है कि कोई हमें इंपॉर्टेंट टॉपिक बताए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताए, उसको हम कर ले और हम पास हो जाए। तो इसके मदद ये होगा कि आपको क्या-क्या इंपॉर्टेंट है आपको वो समझ में आ जाएगा, किस टॉपिक को पढ़ना है किस टॉपिक को नहीं पढ़ना है वो आपको समझ में आ जाएगा और ईजिली आप उसको कवर कर सकते हो। और अगर आप MA History के अंदर में अच्छे नंबर लाना चाहते हो, कोई भी आपका सब्जेक्ट है, 1 से लेकर 10 तक कोई भी आपका MA History का सब्जेक्ट है, सभी के लास्ट 5 ईयर के क्वेश्चन पेपर की वीडियो मैंने बना रखी है, आप उस वीडियो को जरूर देखें। और उस वीडियो से बेनिफिट आपका ये होने वाला है कि आपको अपना सिलेबस कवर करने में आसानी होगा, ठीक है। तो फटाफट जाइए वीडियो देखिए, ऑलमोस्ट आपका 90% सिलेबस लास्ट 5 ईयर के क्वेश्चन पेपर से कवर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। Unit-4 की मैं बात करूँ तो Unit-4 का आपका नाम है आधुनिक काल में इतिहास लेखन की दृष्टियाँ। अब देखो मॉडर्न वर्ल्ड के अंदर में किस तरह से इतिहास लेखन लिखा जा रहा था, तो वहाँ पे नई-नई विचारधारा आ रही थी इतिहास लेखन लिखने की, अलग-अलग विचारधाराओं के आधार पर इतिहास लेखन किया जा रहा था। तो सबसे पहली विचारधारा जो आती है प्रत्यक्षवादी परंपरा की आती है। प्रत्यक्षवादी परंपरा ने क्या किया, जो इतिहास लेखन की पुरानी विधि थी उसके अंदर में एक ना जान भर दी और अलग तरीके से लोगों के सामने पेश किया कि ये इतिहास लेखन ऐसा होता है, और लोगों ने अप्रिसिएट भी किया, जो इतिहासकार थे उसको अप्रिसिएट भी किया। तो प्रत्यक्षवादी परंपरा को हम पॉजिटिव फिलोसफी के तौर पे भी इंग्लिश में बोलते हैं, ठीक है। कई बार अगर चेंज आ जाए क्वेश्चन, सकारात्मक परंपरा क्या है, पॉजिटिव फिलोसफी का तो हिंदी यही बनता है, ठीक है, बट यहाँ पे प्रत्यक्षवादी परंपरा बोला जाता है हिंदी के अंदर में, ठीक है। तो अब प्रत्यक्षवादी परंपरा की शुरुआत किसने करी, तो ऑगस्ट कांत के द्वारा यहाँ पे शुरुआत की गई, ठीक है। ऑगस्ट कांत के द्वारा यहाँ पे शुरुआत की गई प्रत्यक्षवादी परंपरा की। पर अगर कई बार क्वेश्चन चेंज करके आ जाए कि ऑगस्ट कांत की जो इतिहास लेखन की परंपरा है वो समझाइए, ऑगस्ट कांत की जो ऑगस्ट कांत है उसकी विचारधारा को समझाइए, इतिहास लेखन के अंदर में क्या योगदान रहा उसको समझाइए, ठीक है। इस तरह का अगर क्वेश्चन बन के आ जाए तो भी आपको प्रत्यक्षवादी के बारे में ही लिखना है, ठीक है। तो थोड़ा सा आपको नाम को याद रख के चलना है, ठीक है, समझ में आता है। दूसरा यहाँ पे क्वेश्चन टॉप जो चैप्टर है आपका बनता है, शास्त्रीय मार्क्सवाद क्या है, शास्त्रीय मार्क्सवादी परंपराएं क्या है। यहाँ पे नॉर्मल आ जाता है कि मार्क्सवादी इसमें मतलब ये कुछ खास चैप्टर तो नहीं है, पर इसके अंदर मैंने 2-3 बार लास्ट 5 ईयर के क्वेश्चन पेपर की जब मैं पढ़ा रहा था तो मैंने ये देखा कि 2-3 बार इस चैप्टर में से क्वेश्चन रिपीट हुए। किस तरह के क्वेश्चन रिपीट हुए तो मार्क्सवादी जो विचारधारा है वो ऑलमोस्ट समाजवादी विचारधारा से मिलती जुलती है काफ़ी हद तक, ठीक है। तो दोनों के अंदर में क्या अंतर है, ठीक है, मार्क्सवादी और समाजवादी के अंदर में क्या अंतर है, क्या समानता है, उसके बारे में बात करता है। किस तरह से मार्क्सवादी का जन्म हुआ, विचारधारा जो है सबके सामने किस प्रकार से आई, ठीक है, इतिहास लेखन के अंदर में क्या योगदान रहा, उसके बारे में यहाँ पे पूछा जाता है। तो थोड़ा सा आप इसको समझा सकते हो और अच्छे नंबर ला सकते हो। अगला जो चैप्टर आपका आता है, चैप्टर अगला है बट इंपॉर्टेंट बहुत ज़्यादा है, अनाल स्कूल क्या है। अनाल स्कूल किसी स्कूल के बारे में बात नहीं किया जा रहा है, एक ये इतिहासकारों का समूह है जो एक स्कूल के लिए वर्क करता था, ठीक है। बाद में उन्होंने कई सारे इतिहास लेखन के अंदर में कुरीतियाँ, कमियाँ देखी और उसको उन्होंने पब्लिश करने का काम किया, उसको मतलब सबके सामने लाने की काम किया, उसको सुधारने का काम किया, तो अनाल स्कूल के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो अनाल स्कूल एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको जरूर पढ़िएगा, ठीक है। जितने भी टॉपिक्स अभी तक बताए ना, अनाल स्कूल इंपॉर्टेंट रहने वाला है उनमें। अनाल स्कूल की बात करें तो इस विचारधारा की शुरुआत उन्नीस सौ उनतीस में होती है। किसके द्वारा होती है? तो मार्क ब्लॉक और लुइस फैब्रिक के द्वारा यहाँ पे शुरुआत की जाती है। मार्क ब्लॉक और लुइस फैब्रिक के द्वारा यहाँ पे शुरुआत की जाती है अनाल स्कूल की विचारधारा का। अनाल स्कूल की विचारधारा क्या है, इस तरह से क्वेश्चन आ जाता है, अनाल स्कूल क्या है, ठीक है, या फिर मार्क ब्लॉक लुइस फैब्रिक की विचारधारा को बताइए, उसको समझाइए, इस तरह से आ जाता है। इतिहास लेखन के अंदर में अनाल स्कूल की क्या योगदान रहा उसको बताइए, तो ये आ जाता है। नॉर्मल अगर आप हिस्ट्री के स्टूडेंट हो तो अनाल स्कूल आपके लिए नॉर्मल, पर अगर किसी आम इंसान को अनाल स्कूल के बारे में पूछोगे तो वो किसी स्कूल के बारे में बताएगा। तो यहाँ पे हम एक फिलोसफी की बात कर रहे हैं, विचारधारा की बात करें कि होता क्या है अनाल स्कूल, ठीक है। तो आपको बताने कब आई थी इसकी शुरुआत, तो उन्नीस सौ उनतीस के अंदर में। ये वीडियो आपको यहीं पर ख़त्म होती है आपकी वीडियो, ठीक है। और आप सबसे रिक्वेस्ट यही रहेगा कि अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है, ठीक है, आपको समझ में आ रहा है चीज़ें और बेनिफिशियल है आपके लिए, तो कमेंट जरूर कीजिए, सपोर्ट कीजिए। और आपके एक एक कमेंट लाइक से होता है कि हाँ यार ये वीडियो किसी ना किसी के लिए तो बेनिफिट कर रहा है, ठीक है। फिर हमें भी वर्क करने में मज़ा आता है, हम भी अपना जो टाइम हमें एक घंटा देना होता है आपकी वीडियो के लिए, ठीक है, हम भी सोचते हैं यार दो घंटे दे दो, ढाई घंटे दे दो, क्योंकि उसका रिस्पॉन्स मिलता है। सिंपल सी बात है, आप पढ़ रहे हो, अगर आपका एग्जाम में अच्छे नंबर आएंगे तो आपको मन लगेगा और आप अच्छे और पढ़ने की तैयारी करोगे। अगर अच्छे नंबर नहीं आ रहे, अच्छा नंबर टीचर नहीं मिल रहा है, तो फिर मज़ा नहीं आता। सिंपल सी बात है, मेरा तो ये लॉजिक रहता है। तो आप उसके हिसाब से रिस्पॉन्स कीजिए, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए, जिससे हम भी आगे बढ़े, आप भी आगे बढ़े। और अगला वीडियो चाहिए तो कमेंट करके जरूर बताइएगा, फिर उसके बाद मैं फटाफट आपको अगली वीडियो भी बना के आपके लिए डालता हूँ। Friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.